हमारी जो लाइफ है उसे आप ऐसा मानते हैं कि ऐसा मानते हैं, ये आपके ऊपर है। लेकिन अगर आप ऐसा सोचते हैं हमारे ज़िंदगी के लिए तो बहुत ही पॉजिटिव आपका सोच है। Welcome to my channel gardening with Sunita. कितना प्यारा प्लांट है देखिए, ये टीपू चाइना जिसे कहते हैं, बेगम बहार भी कहा जाता है इस प्लांट को। और बहुत ही प्यारे फ्लावर इसमें आते हैं। इसे मकड़ी फ्लावर के नाम से भी जाना जाता है। इसके दो कलर आते हैं, एक वाइट और ये एक पर्पल। तो गार्डनिंग के कुछ वर्क है आज मैं करने वाली हूँ, वो वही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि बरसात आने ही वाली है, तब तक आप क्या क्या काम निपटा सकते हो। ये पेंटास, ये भी बहुत ही प्यारा प्लांट है, छोटे छोटे इसमें फ्लावर्स आते हैं तो बहुत ही सुंदर लगते हैं ये प्लांट। और ये भी छोटे छोटे ही फ्लावर्स आते हैं, मैक्सिकन हीदर जिसे कहा जाता है। तो इसके भी दो कलर होते हैं। देखिए एक कीड़ा आ गया था। इसके भी दो कलर होते हैं, एक वाइट कलर में होते हैं देखिए, और एक पर्पल कलर में होते हैं। तो ये जल्दीबाजी में मैंने दोनों प्लांट को एक ही में लगा दिया था, तो इसे मैं अलग करूंगी। और ये ग्रो बैग में है, देखती हूँ मैं इसे क्या कर सकती हूँ। अभी फ्लावरिंग कर रहा है, इसे छेड़ना ठीक नहीं रहेगा। कुछ प्लांट देखिए इस तरह से हो जाते हैं। एक प्लांट मैं दिखाती हूँ आपको, ये देखिए, ये इसकी कटिंग है और ये अच्छे से चल गए हैं। ये है sunset flower plant, orange colour के इसमें फ्लावर आते हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं देखकर। तो ये प्लांट जो है ये इसका मदर प्लांट है ये, और देखिए इसकी क्या हालत होगी। तो इसे मैं आज निकालूंगी। गार्डन खूबसूरत तो लगता है क्योंकि हम लोग वीडियो में खूबसूरत चीज़ ही दिखाते हैं। मुझे पता है कि ये सबके साथ होता होगा। कुछ प्लांट इस तरह से हो जाते देखिए। तो ये डेंथस का प्लांट है, इसके बगल भी डेंथस है देखिए। और जल्दी जल्दी में मैं क्या करती हूँ, सबको एक ही जगह लगा देती हूँ क्योंकि स्टोर करना है ये विंटर के लिए, ये समर में भी चलते हैं। और सीड हार्वेस्ट करते रहती हूँ मैं, और इसके एक एक ही सीड पॉट से काफ़ी सीड निकल जाते हैं। मुझे लग रहा है देखिए इतने सारे निकल गए। मैंने सीड से ग्रो किया है कैलेंडुला और बहुत सारे प्लांट हो गए हैं अभी। और इतनी गर्मी है कि बेचारे की हालत देखिए। ये मैंने दिखाया पिटूनिया के फ्लावर्स, बहुत सुंदर लग रहे हैं देखने में, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। ये पर्पल है, ये पिंक है, ये देसी पिटूनिया है। ये देखिए बहुत अच्छे से ये ग्रो हो रहे हैं और फ्लावरिंग हो रही है। आप इन सूखे फूलों को जैसा विंटर में हम लोग करते हैं वैसे ही आप इसे समर में भी कीजिए। और सीड से देखिए पिटूनिया हो गए थे, इसलिए मैंने यहाँ लगा दिया है और अच्छे से ये चलते हैं।
और फ्लावरिंग हो ही रही है, अच्छी लगती है देखने में। तो इस तरह से पौधे तैयार होते रहते हैं नए नए। ये देखिए, ये है डॉग फ्लावर और ये समर में भी देखिए अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। तो ये सारे विंटर के फ्लावर प्लांट है, लेकिन आप थोड़ी सी केयर करोगे तो समर में भी, ये मई का मंथ है देखिए, और ये फ्लावर हो रहे हैं। ये सब होते रहता है गार्डनिंग में, लेकिन हमेशा अच्छाई को लेकर चलना चाहिए। तो इस तरह से मैं गार्डन का कुछ वर्क आज करने वाली हूँ। ये भी एक विंटर का ही फ्लावरिंग प्लांट है और इसमें ढेरों सीड पॉट बने हैं। ये देखिए, ये इसके सीड पॉट है, इस तरह लंबे लंबे बनते हैं। ये एस्टर गमले में हो गए थे इसलिए मैंने लगा दिया है। और ये विंटर का फ्लावरिंग प्लांट है, लेकिन ये हो रहा है। दूसरा काम क्या इंपॉर्टेंट करती हूँ मैं, ये दिखा देती हूँ आपको। सारे गमले को मैं इस तरह से खाली करती हूँ और मिट्टी में धूप जरूर लगाती हूँ। और अभी की जो धूप है मई की, उसमें मिट्टी के सारे कीड़े मकोड़े मर जाएंगे। तो आप मिट्टी को रिचार्ज करना ना भूलें, बहुत ही कड़ी धूप होती है। ये देखिए, इस तरह से मिट्टी को आप धूप लगाने ना, लगाना ना भूलें। ये देखिए सारे गमले खाली हो गए। अभी इसे आप धूप में छोड़ दीजिए थोड़ी देर के लिए, आप देख पाएंगे, देखिए ड्राई होने भी लगे। प्लांटर को भी आप इस तरह से धूप में रख दें। मिट्टी कोई नई पुरानी नहीं होती है, बस धूप लगा देने से ये मिट्टी के जो फालतू कीड़े मकोड़े हैं वो मर जाएंगे। केचुआ तो किसान का दोस्त होता ही है, लेकिन केचुआ इसमें अभी नहीं है देखिए, क्योंकि पौधे नहीं थे, वाटरिंग ज़्यादा नहीं हुई थी। बस मैंने इसमें इसे गमले से निकालकर इस तरह से धूप में फैला दिया है। चलिए नेक्स्ट जो वर्क मैं करने वाली हूँ वो दिखा देती हूँ आप लोगों से। इधर देखिए बहुत ही सुंदर से ये चल रहे हैं। और देखिए इधर ड्रॉप वैरायटी का मधुमालती है। ये जो छोटे प्लांटर में लगे हुए गोम्फ्रीना है वाइट कलर के, इसे भी मैं बड़ा प्लांटर दे दूंगी। क्या क्या काम मुझे करना रहता है, जो जो काम आपको गार्डन के लिए करना है, आप समय निकालकर सिर्फ सोचे कि मुझे पांच ही काम करना है, उससे ज़्यादा नहीं करना है। ये देखिए क्रोसेंड्रा, इसके सीड को हार्वेस्ट कर लेती हूँ। अगर आप क्रोसेंड्रा के सीड को नहीं हार्वेस्ट करेंगे तो पानी इसमें जैसी लगेगा ये बस्ट होकर इसके सीड उड़ जाते हैं। तो बहुत अच्छा लगता है क्रोसेंड्रा मुझे। और ये देखिए इसमें फ्लावर्स आए हुए हैं।
आपको जो भी करना है आप एक जगह सारे काम को इकट्ठा कर लीजिए और ध्यान रहे पांच ही काम आपको करना है, उससे ज़्यादा नहीं करना है। और ये देखिए ये छोटे से पॉट में पॉट में है और अच्छी तरह से हेल्दी नहीं हो रहे हैं, तो इसमें भी मैं थोड़ी सी कंपोस्ट डाल दूंगी और इसे भी मैं यहाँ रख लेती हूँ। तो इस तरह से देखिए मैंने काम इकट्ठा कर लिया है। अब चलिए काम को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इसे हटा दूंगी अभी, क्योंकि ये फ्लावरिंग दे रहा है तो पौधे को ज़्यादा छेड़ना नहीं चाहिए। अभी अपने मूड में है, फ्लावर्स देने के मूड में है, तो इसे मैं हटा देती हूँ। और पेंटास भी मेरे ख्याल से ठीक ही चल रहे हैं, तो इसकी थोड़ी सी मैं सॉफ्ट प्रूनिंग कर देती हूँ, इसकी सूखे फूल को हटा देती हूँ। और ये भी अच्छे से ही ये लगता है मुझे फ्लावरिंग कर रहा है, इसे भी मैं साइड कर देती हूँ। सबसे पहले मैं इस प्लांट को अलग अलग करूँगी, वाइट वाले को अलग करूँगी, पर्पल वाले को अलग करूँगी। इस तरह से देख पा रहे हैं आप, पूरी रूट बॉन्डिंग हो गई है और इसे कुछ भी अभी नहीं करना है। ये समर का टाइम है, आपको ज़्यादा इसके रूट बॉल को छेड़ना नहीं है। बस मैं कंपोस्ट डालकर इसे दो पॉट में पॉट में लगा दूंगी। एक समान पॉट में लगे हुए रहेंगे तो ज़्यादा अच्छे लगेंगे। इस तरह से देखिए मैक्सिकन हीदर अलग गमले से मैंने निकाल लिया है और ये दोनों प्लांटर में मैं लगा देती हूँ। ये दोनों में एक समान प्लांटर है, अच्छे लगेंगे देखने में। तो इसे अलग कैसे करना है, एक चाकू लेनी है बड़ी सी। देखिए इसमें टैंगल हार्ट का खूबसूरत सा प्लांट है, इसे मैं ये छोटे से हांडी में लगा दूंगी। तो ये भी एक काम हो गया रेडी। अब दो प्लांट एक साथ है, तो ये है वाइट वाले, ये है पर्पल वाले। अब आपको आराम से इसे कट कर देना है। तो इसके नीचे जो लगे हुए गमले के टुकड़े हैं ये ये निकाल देना है ध्यान से, और ज़्यादा बिल्कुल नहीं ज़्यादा छेड़ना है।
इसमें वर्मी कंपोस्ट मिलाऊंगी। अब इसमें मैं थोड़ी सी मिट्टी मिला देती हूँ। कंपोस्ट पहले खरीदती थी चालीस रुपये किलो, दो किलो, तीन किलो, पाँच किलो ऐसे करके ले आती थी, लेकिन अब मैं क्या करती हूँ, कंपोस्ट पूरा पचास किलो एक बार में ही ले आती हूँ और वो चलते रहता है। और मैंने अभी तक अंदाज़ा नहीं लगाया है कि कितने दिन वो चलता है, लेकिन मैंने बहुत दिनों से ख़रीदा और अभी तक चल रहे हैं। मैं आपको दिखाऊंगी कि ये एक बड़े से बोरे में मैंने लिया था पचास किलो पूरा, और उसका प्राइस पड़ा था पाँच सौ चालीस रुपया। तो ये मुझे बहुत ही सस्ता लगा था और मैं वहाँ से लेकर आई थी जहाँ पर खेत के सारे सामान मिलते हैं खेती के लिए। तो ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी में किसान के किसान का जो सामान मिलता किसानी का, वहाँ से मैंने लेके आया था। एक बात मैं आप लोगों से पूछना चाहती हूँ कि कौन लोग हैं जो हाथों से गार्डनिंग करते हैं? हाथों से सभी करते हैं, लेकिन इसमें ग्लव्स लगाकर मुझे कंफर्टेबल नहीं लगता है, इसलिए मैं हाथ से ही कर लेती हूँ, ऐसे ही कर लेती हूँ बिना ग्लव्स के, और अच्छा लगता है ऐसा करना। आप लोग बताइएगा कि आप लोगों को कैसे गार्डनिंग करना अच्छा लगता है, ग्लव्स पहनकर या फिर ऐसे ही। थोड़ी सी मिट्टी डालूंगी और कुछ भी नहीं करना है। मैक्सिकन हीदर बहुत ही रफ एंड टफ प्लांट है। जब ये फ्लावरिंग करने के मूड में आता है तो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है ये। अब इसे बस एज it is ऐसे रख देना है और आपको कुछ भी नहीं करना है। कंपोस्ट वाली मिट्टी डाल देती हूँ। अभी इसको छेड़ना बिल्कुल सही नहीं है, ये फ्लावरिंग कर रहा है अभी पोटुला का।
पहला काम तो ये हो गया। दूसरा मैं इसे निकालूंगी अब। ये सनसेट प्लांट जो है ये ट्यूबर से होते हैं और ये मैं वेस्ट बंगाल से कहीं किसी के यहाँ गई थी तो वहाँ से लेकर आई थी। इसकी कटिंग भी लग जाती है और ये ट्यूबर से लगते रहते हैं। तो इसमें मैं थोड़ी सी फंजीसाइड लगाकर, मुझे ऐसा लगता है कि इसके ट्यूबर ख़राब हो गए हैं। गनीमत है कि मैंने एक प्लांट रेडी कर लिया है, ये देखिए। तो इसको बचाने की कोशिश करूँगी मैं। ये देखिए, यहाँ पे देखिए आप, तो इसमें मैं पानी का यूज़ नहीं कर रही हूँ, चींटियों ने इसे ख़राब कर दिया है। इसमें मैं थोड़ी सी यहाँ फंजीसाइड डाल देती हूँ। I hope ये ठीक हो जाए तो अच्छा है। अब ये मिट्टी में मैं नहीं लगाऊंगी, ये मिट्टी ही चेंज कर दूंगी। मैं कोशिश करती हूँ कि ये बच जाए। थोड़ा और ऊपर से मैं फंजीसाइड डाल देती हूँ। ये दूसरा काम हो गया। और ये गोम्फ्रीना के लिए पॉट छोटा हो गया है तो इसे मैं निकाल लेती हूँ। अब ये जो पौधा मैंने रेडी किया है इसे इससे चार इंच का पॉट है, इससे थोड़ा बड़ा पॉट मैं दे देती हूँ। स्नेक प्लांट, मेरे पास ढेरों ऐसे प्लांट है, मुझे किसी को गिफ्ट करना है इसलिए मैं इसमें इसे लगा देती हूँ।
तो ये भी एक काम हो गया आज। ये देखिए, ये मैंने सनफ्लावर के कुछ सीड पॉट तोड़ के लाए हैं, ये देखिए, और इसे मैं इसमें लगा देती हूँ, सारे ही इसमें डाल देती हूँ। प्लांट हो जाएंगे तो मैं उसे सेपरेट कर दूंगी, क्योंकि सनफ्लावर सालों भर फ्लावरिंग करता है, जितना धूप होगा उतना फ्लावरिंग वो करता ही रहता है। और ये टेंगल हार्ट है, ये मैं इसमें लगा देती हूँ। बहुत ही मुश्किल से मुझे मिला था ये, तो इतना छोटा भी जो प्लांट है इसे मुझे फेंकने में बहुत ही दया आ रही है, तो इसे भी मैं कोशिश करूँगी अभी लगा देने की थंब पॉट में। अब ये दोनों को मैं यहाँ रख देती हूँ। ये जो बल्ब लगाया था उसमें ही मैं इस तरह के ये दोनों को भी रख दिया, ताकि पता रहे कि कौन से प्लांट है। अब जो मिट्टी है, मैक्सिकन हीदर के प्लांट को मैंने कम मिट्टी दिया था, उसमें मैं डाल देती हूँ। इस तरह से देखिए मैंने गार्डनिंग के काम निपटाए हैं। और ये फंगस से इफ़ेक्ट हुआ जो मिट्टी है, इसमें मैंने अभी तक कुछ भी नहीं लगाया है, लगाना भी नहीं चाहिए। ये टीपू चाइना को मैंने छेड़ा नहीं है क्योंकि ये अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है और बहुत अच्छे लग रहे हैं देखने में। ये देखिए, ये खिलने ही वाले हैं, मैं ज़रूर शेयर करूंगी आप लोगों के साथ। तो ये कुछ गार्डन वर्क मैंने निपटाए हैं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, और नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलती हूँ किसी नए टॉपिक के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक आप अपना और अपने गार्डन का ख्याल रखें। Happy gardening, thank you.